मन की शांती के लिए अपनाए ये पांच आसान हुपार शास्तरों के अनुसार व्यक्ति का मन जीवन में बहुत अधिक महत्वपूर्ण होता है मानव के निर्मान में मन काफी महत्वपूर्ण भुमी का निबाता है गीता में स्रीकृष्ण ने कहा है कि मनुष्य का मन उसके मुख्ष और बंदन का कारक होता है सफलता हासिल करने के लिए मन का मजबूत होना आवशक है धार्मिक शास्तरों में मन को मजबूत करने के कुछ खास उपाय बताये गए है आईए जानते हैं क्या है वो उपाय सुरिय को जल अर्पित करे नित्य सुबस्नान करने के बाद सुरिय को जल अर्पित करे ऐसा करने से आपका मन शांत रहेगा और आपका कार्य में मन लगने लगेगा गायत्री मंत्र का जाप निद्यनियम से गायत्री मंत्र का जाप करने से मानसिक शान्ती मिलती है और जीवन में इस सकरत्मक उर्जा का प्रवाव होता है ओम पुर्बुवस्वह तस्य विदूर वरेन्यम भर्गो देवस्य दीमही दियो योन प्रचो दया ये मंत्र का जाब करने से मन को शान्ती मिलती है सादा और सात्विक आहर ले धर्मिक मान्यताओं के अनुसार मन की शान्ती के लिए सात्विक आहर लेना चाहिए सात्विक आहर लेने से हमारे मन में बुरे खयाल नहीं आते है और ध्यान नहीं बटकता है मन की शांती के लिए एकादशी का वरत भी किया जाता है धार्मिक माननेताओं के अनुसार एकादशी वरत करने के अनेकों फाइदे है एकादशी का वरत हर मैने में दो बार पड़ता है अगर इस दिन वरत करना आपके लिए संबव नहीं तो एकादशी के दिन चावल का सेवन नहीं करे नित्य भगवान का ध्यान करना चाहिए ऐसा करने से मन शान्त रहता है और सबी कारियों में सफलता मिलती है अगर आपका मन अशान्त है तो ये पांच उपाई जरूर आजमा के देखे आपके मन को शान्ती जरूर मिलेगी और आप खुश महसूस करेंगे आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताएए और हम चैनल को सस्क्राइब करें ताकि आपको हमारे लेटस वीडियो के जानकारी मिलती रहे खुश रहे और अपना ध्यान रखे